Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। उम्मीद कर रहा हूं लास्ट लेक्चर आप लोगों ने देख लिया होगा और उसको जरूर देख लेना अगर ये लेक्चर देखने जा रहे हैं, क्योंकि ये उससे कोरिलेटेड है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, क्यों कोरिलेटेड है बात बताता हूं मैं आपको। लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक क्या होते हैं और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट करने वाले ड्रग्स, जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को क्या करेंगे, एक्टिवेट करेंगे, यानी कि जो जो काम सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम करता है, ठीक है ना, उसको बढ़ावा देने वाले ड्रग्स के बारे में। और उन ड्रग्स में उनमें एक खास केमिकल हमारे पास क्या था, एड्रेनलिन, यानी कि वहां से हमारा पास टर्म क्या आता है, एड्रीनर्जिक, और आगे जोड़ देते हैं हम लोग एगोनिस्ट। यहां पर आ गया है एंटागोनिस्ट, यानी कि वहां पर जो ये काम कर रहा था अब ये ड्रग उसके काम को धीमा करेंगे या रोक देंगे। तो बहुत जरूरी है कि वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो ताकि ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। बात समझ में आ गई है मैंने क्यों कहा उसको पढ़ना जरूरी है। बेशक पूरा ना पढ़े लेकिन स्टार्टिंग का कॉन्सेप्ट क्लियर करना है कि क्या सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक है, तभी यहां पर आओगे तो फायदे में रहोगे। तब भी मैं कोशिश है मेरी, मैं थोड़ा सा तुम लोगों को रिवाइज करा देता हूं। नर्वस सिस्टम हमारे दो पार्ट में डिवाइड था, सेंट्रल नर्वस सिस्टम जिसमें हमारे पास कौन कौन था, ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड, याद आ गया होगा, ठीक है ना, और पेरिफेरल यानी कि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से जितनी भी हमारे नर्व्स निकलती है, हाथ पैर किडनी, सेंटर को छोड़ के सारी चीजें साइड में हमारी, उनको कंट्रोल करने वाले सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। सिस्टम एक ही है वो, इसी से सब निकला है। हमने अपने समझने के लिए, सीखने के लिए उसको दो पार्ट में तोड़ दिया। अब पेरिफेरल में बात करें तो दो टाइप के आते हैं, ऑटोनॉमिक और सोमैटिक। सोमैटिक की बात करें तो यहाँ पे वो सारी एक्टिविटी हैं वॉलेंट्री। वॉलेंट्री मतलब जो हमारे कंट्रोल में है, मांसपेशियों को हम कंट्रोल कर रहे हैं, उंगलियों को हम लोग चला सकते हैं। और सेंस ऑर्गन, देखना, आंख बंद कर लो हम नहीं देखेंगे, सुनना, ठीक है ना, ये आया था सोमैटिक में। बात कर लें जो हमारे बस में नहीं है, लीवर का काम करना, स्टमक का काम करना, किडनी का काम करना, ठीक है ना, थूक का बनना, ठीक है, हमारे रोंगटे खड़ा होना, हार्ट का चलना, ये सब हमारे काम में नहीं, हमारे कंट्रोल में नहीं है, बॉडी अपने आप करती है, बस उसी को हम लोग कहते हैं ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। क्लियर हो गया होगा, रिवाइज करवा रहा हूं थोड़ा सा। इसी के दो पार्ट हैं, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक। सिंपैथेटिक में क्या है, हार्ट बीट का तेज होना, यानी कि जो सारी एक्टिविटी को बढ़ावा देगा एक तरह से, और पैरासिम्पैथेटिक में सारी एक्टिविटी क्या हो जाएंगी, कम हो जाती है, ठीक है। जो ड्रग्स इसको करवाते हैं, इसमें मेनली हमारे पास कौन सा था, एड्रेनलिन और जो हमारे तमाम चीजें थी, ठीक है ना, तो वहीं से हमारे पास एड, आ, वो आ गया था, क्या कहते हैं, आ, उसका जो कॉमन हेडिंग पढ़ी थी सिंपैथोमिमेटिक नाम पढ़ा था, ठीक है ना, वहीं पे एपिनेफ्रिन वगैरह सब पढ़ी थी हमने बातें। आज हम लोग इसी को पढ़ेंगे, लेकिन इसको धीमा करने वाले ड्रग्स। मान लो हार्ट बीट बहुत तेज है किसी की, है ना, बीपी बहुत बढ़ गया है किसी का, तो उसको धीमा करना है, कम करना है, तो हम चाहेंगे कि ये सिस्टम हमारा काम करना बंद कर दे या उस पर्टिकुलर चीज के लिए, या वो धीमा पड़ जाए। बात क्लियर हो गई होगी, गुड। आगे आते हैं, आगे देखते हैं adrenergic, sorry classification of adrenergic antagonist, यानी कि सिंपैथोलाइटिक एजेंट। देखो लाइटिक का मतलब है तोड़ना, लाइटिक मतलब लाइसिस, एक वर्ड होता है लाइसिस जिसका मतलब होता है टूटना, और लाइटिक यानी तोड़ना। सिंपैथो वाले सिंपैथोलाइटिक, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को ब्रेक करेगा, यानी ब्रेक करने का मतलब है उसके काम को रोकेगा। ऐसे एजेंट्स सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के जो एजेंट्स, जो ड्रग्स थे वो कहां काम करते थे? दो रिसेप्टर्स थे, अल्फा और बीटा। याद आ गया, अल्फा और बीटा। याद नहीं है तो देख लो जाके पीछे, नोट्स हाथ में उठा लो, ठीक है ना, क्लियर है। इसके नोट्स भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, चाहो तो निकाल के साथ में रख सकते हो। ओके, तो जो एड्रीनर्जिक रिसेप्टर थे, अभी एंटागोनिस्ट की बात ना करें, ये जो सिंपैथेटिक रिसेप्टर्स थे हमारे पास वो मेनली क्या थे? अल्फा होते थे और बीटा होते थे, उनको एक्टिवेट करते थे। तो आज जो ड्रग्स करें पढ़ेंगे हम लोग, ये इन रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर देंगे। जब ब्लॉक कर देंगे तो सिंपैथेटिक अपना काम नहीं कर पाएगा, सिंपल सी बात है। ओके, अब ये सारा यहां पर है। अल्फा में, अल्फा के दो टाइप के होते हैं, अल्फा वन अल्फा टू। बीटा में भी है बीटा वन सिलेक्टिव, ठीक है, बीटा वन सिलेक्टिव। यहाँ पे फर्स्ट सेकंड थर्ड जनरेशन है। जिस तरीके से दवाइयां हम एडवांस लेवल पर बनाते चले जा रहे हैं, दवाइयों के साइड इफेक्ट कम होते चले जा रहे हैं, तो उनकी जनरेशन हम one by one, one two three four इस तरह से जनरेशन को हम लोग लिखते चले जाते हैं। बात समझ में आ रही है? नॉन सिलेक्टिव का मतलब क्या है? ऐसी ड्रग्स जो अल्फा वन और अल्फा टू किसी को भी ब्लॉक कर सकती है। जब हम सिलेक्टिव की बात करेंगे, यानी कि ये प्रोजो prazosin है, ये सिर्फ अल्फा वन को ही ब्लॉक करेगी, ठीक है। योहिम्बिन है, ये सिर्फ अल्फा टू को ही ब्लॉक करेगी। लेकिन अगर मैं बात करूं फिनो, आ, फेंटो, आ, phentolamine की, ठीक है, तो ये नॉन सिलेक्टिव है, अल्फा वन अल्फा टू किसी को भी ब्लॉक कर सकती है। तो नॉन सिलेक्टिव का मतलब समझ में आ गया होगा, पर्टिकुलर किसी एक ब्लॉक, एक रिसेप्टर के ऊपर काम नहीं करती है, ये किसी भी रिसेप्टर के ऊपर काम कर सकती है। क्लियर है? ठीक है, सिलेक्टिव मतलब पर्टिकुलर उसी को ब्लॉक करेगा, नॉन सिलेक्टिव मतलब वो किसी को भी ब्लॉक कर सकता है। अब ये सारी ड्रग्स हैं, इसमें सारी ड्रग्स याद मत करना, जो अपने कोर्स में है उनको लेकर के टिक मार लेना, ऐसे ये अपने कोर्स में है, ये अपने कोर्स में है, ये अपने कोर्स में है, ठीक है ना। तो जो जो अपने कोर्स में है उनको केवल टिक कर लेना है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो हम्म, carvidilol, ये अपने कोर्स में है, ठीक है ना। जो जो अपने कोर्स में है उनको लेकर के ध्यान में रखना है। ओके, तो ये उम्मीद कर रहा हूं ये क्लासिफिकेशन तुम लोगों को समझ में आ गया होगा कैसे है, सिलेक्टिव नॉन सिलेक्टिव क्या है। अल्फा भी अपने आप में दो टाइप के रिसेप्टर होते हैं, अल्फा वन अल्फा टू। बीटा के भी दो हैं, बीटा वन, सॉरी बीटा का बीटा वन है, ठीक है, लेकिन जनरेशन वाइज है ना, जो एडवांस ड्रग्स आती जा रही है धीरे धीरे उसके हिसाब से जनरेशन वाइज हमने यहाँ पर क्या कर दिया, उसको क्लासीफाई कर दिया। ओके, अब देखते हैं आगे हम लोग क्या है हमारे पास। आ, ठीक है, यहाँ पर एक चीज छोटी सी छूट गई जो हमें समझना था, adrenergic antagonist क्या होते हैं, adrenergic antagonist, ठीक है, इसको थोड़ा पहले पढ़ाना था लेकिन वो आगे चला गया, कोई बात नहीं, अब समझते हैं क्या है adrenergic antagonist. Adrenergic antagonist क्या है, सिंपैथोमिमेटिक एजेंट। अब ये क्या कह रहा है, adrenergic antagonist, कॉमा लगा दिया। अब बात पढ़ते हैं क्या बोल रहा है। सिंपैथोमिमेटिक एजेंट जो लास्ट लेक्चर में पढ़े, ठीक है ना, सिंपैथोमिमेटिक एजेंट जो लास्ट लेक्चर में पढ़े उनके विपरीत काम करेंगे कौन, adrenergic antagonist. क्लियर हुई बातें? मतलब ये एसएनएस को धीमा कर देंगे, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को धीमा करेंगे या रोकेंगे, रोकेंगे तो नहीं, अन्यथा गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। सिंपैथोमिमेटिक एजेंट ड्रग्स अपना असर दिखाने के लिए अल्फा बीटा रिसेप्टर्स को एक्टिवेट करते थे, यह भी क्लासिफिकेशन में हमने देखा, ठीक है थे। तो ये, ये मतलब adrenergic antagonist alpha beta receptors को ब्लॉक करेंगे, सिंपल सी बात है, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। ओके, जब अल्फा एंड बीटा ब्लॉक हो जाएंगे तो एसएनएस धीमा हो जाएगा। बातें कोरिलेट कर पा रहे हो, जब अल्फा बीटा ब्लॉक हो जाएंगे तो एसएनएस धीमा पड़ जाएगा या उतनी देर के लिए काम करना बंद करेगा। ब्लॉकर्स जो होते हैं एक्चुअली रिसेप्टर्स की क्या खासियत होती है, ब्लॉक हो जाते हैं कुछ रिसेप्टर, सौ रिसेप्टर है, हजार, एक एग्जांपल के लिए मान लो सौ रिसेप्टर्स हैं, पचास ने काम करना बंद कर दिया, ऐसी बात हो रही है, ठीक है ना। ये नहीं कि पूरा सिस्टम ठप पड़ जाएगा, ऐसा नहीं होता है। क्लियर है? आगे क्या कह रहा है, an adrenergic antagonist is a drug that inhibits, inhibit का मतलब पता है ना, नहीं पता लिख लो, जो रोक दे, इनहिबिट का मतलब जो रोक दे the function of adrenergic receptors. Adrenergic receptor यानी कि अल्फा बीटा रिसेप्टर्स के फंक्शन को जो रोक दे वो होते हैं adrenergic antagonist. ओके, आगे आते हैं। There are five adrenergic receptors, total five हैं, which are divided into two groups. पहले ग्रुप में कौन है, बीटा एड्रीनर्जिक रिसेप्टर, जिसके अंदर बीटा वन, बीटा टू और बीटा थ्री है। देन सेकंड ग्रुप है जिसके अंदर अल्फा एड्रीनर्जिक रिसेप्टर्स आते हैं, जहां पर अल्फा वन एंड अल्फा टू है। यानी कि मोटा मोटा अगर तुम लोग एग्जाम पर्पज से सब कुछ याद ना रहे तो दो पक्का याद रखने, alpha and beta, alpha and beta. अब बीटा के तीन है, beta one, beta two, beta three types होते हैं इनके, और अल्फा के अल्फा वन है अल्फा टू। उतना बहुत ज़्यादा डिटेल में जाके फिर और खोज करने की हमें जरूरत नहीं है, इतनी नॉलेज हमारे लिए काफी है। क्लियर है? चलें आगे।
ओके, ये हमने क्लासिफिकेशन पढ़ लिया है, आओ आगे आते हैं। अब स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने ड्रग्स। क्या है? Alpha adrenergic blockers, वो ड्रग्स जो अल्फा को, अल्फा रिसेप्टर्स को ब्लॉक करने वाले। कौन से ड्रग्स? जो अल्फा रिसेप्टर्स को ब्लॉक करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले हमारे पास क्या है? tolazoline. क्या होता है tolazoline? Member of class imidazoles. Imidazole याद आया? इमिडाजोल, इमिडाजोल्स है ना, ये वाला ग्रुप, ये, ये वाला ग्रुप इमिडाजोल, ठीक है ना। इमिडाजोल पाया जाता है, इसलिए इसको हम लोग कहते हैं कि इमिडाजोल क्लास का है ये। Tolazoline is a non selective, non selective है, competitive alpha adrenergic receptor antagonist, ठीक है। कॉम्पिटिटिव को छुपा दें अगर तो बाकी बात मेरे ख्याल समझ में आ गई होगी कि ये नॉन सिलेक्टिव है, किसी भी अल्फा वन अल्फा टू किसी को भी ब्लॉक कर सकता है। कॉम्पिटिटिव है, कॉम्पिटिटिव से क्या मतलब होता है बच्चों कि एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग, समझते हैं बात को। देखो मान लो ये रिसेप्टर है, ये क्या है? रिसेप्टर है। यहां पर आ, एक सिंपैथोमिमेटिक एजेंट का ड्रग्स को आके यहां लगना है। किसको लगना है ये? जो एसएनएस को एक्टिवेट करेगा। बट क्योंकि हमको नहीं चाहिए कि ये लगे आकर ये एक्टिवेट कर देगा तो क्या हो जाएगा, सपोज बीपी बढ़ेगा, हमको बीपी कम करना है, तो हमने खाई tolazoline. क्या खाई हमने? tolazoline. tolazoline कहेगी रुक जा रुक जा रुक जा भाई, रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, उससे तेज दौड़ के आएगा, जैसे हम खाएंगे ना उससे तेज दौड़ेगा और दौड़ के आके यहां पर आके घुस के बैठ जाएगा। समझ रहे हो बात को? यहां आके घुस के बैठ जाएगा। ये कहेगा जा आप तो यहां पे बैठ के दिखा। यहां पर उसने एसएनएस वाले केमिकल को यहां घुसने की जगह ही नहीं दी, कंपटीशन कर दिया उसने, यानी कि उससे तेज। अब यहां पर अंदर रनिंग तो नहीं हो रही है, यहां होती है एफिनिटी। ये ड्रग्स ऐसी होती है कि ये वाला रिसेप्टर अगर दोनों पास पास में है तो ये जो रिसेप्टर है, ये जो रिसेप्टर है ये इसकी बजाय इसको अपने साथ चिपका लेगा, यानी कि ये कॉम्पिटिटिवली जाकर इससे चिपक जाएगा पहले, और जब ये चिपक जाएगा रास्ता बंद हो गया, रिसेप्टर ब्लॉक हो गया। ये जैसे ही ब्लॉक हो गया, अब ये वाला केमिकल यहां पे आके लग नहीं सकता, ये लग जाता तो एसएनएस एक्टिवेट होता, लेकिन ये लगा ही नहीं। और यहां पर क्या हो गया, ये, ये हमने क्या खाया था, ये खाया हमने सपोज tolazoline. क्या खाया हमने? tolazoline खा के पहले यहां पे आके रख गया यहां पर, अब वो एक्टिवेट नहीं हो रहा। मेरे ख्याल से बात क्लियर होगी होगी कि इस तरीके से कॉम्पिटिटिवली, कंपटीशन है कि तुम पहले लगोगे, तुम पहले लगोगे, इसने कहा मैं पहले लगूंगा, तुम वहां खड़े रह जाओगे, देखते रह जाओगे, मैं तुमसे पहले जाके चिपक जाऊंगा वहां पर। क्यों? हमने उसको बनाया ऐसा है, वो ड्रग ही ऐसी है, कंपटीशन करती है। अगर यहाँ बहुत सारे तो ये खुद सबसे पहले जाके लग जाती है। यही है कंपटीशन का मतलब। Tolazoline is a non selective, एक तो नॉन सिलेक्टिव है अल्फा वन है ना, हम अल्फा पढ़ रहे हैं तो ये अल्फा वन और अल्फा टू कुछ भी हो सकता है, ठीक है, और कॉम्पिटिटिवली जाकर के उसको ब्लॉक कर देगा। अब ये जो कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ बता दिया बच्चों, इसमें चार ड्रग्स पढ़ेंगे अल्फा वाले में, वो किसी में भी लगा सकते हो कॉन्सेप्ट ये, ठीक है ना, एक्सप्लेन कर सकते हो। It is a vasodilator. Vasodilator का मतलब क्या होता है? जो ब्लड वेसल्स को फैलाए। वैसो, वैसो मतलब इसको लिख लो हिंदी में, जो ब्लड वेसल्स को फैलाए। वैसो मतलब कि ब्लड वेसल अगर मेरी ऐसी है तो हल्का सा उसे, है ना, ऐसी ब्लड वेसल मतलब ऐसी है तो हल्का सा उसे फैला देगा। देखो है ना, पाइप का मुंह होता है ना, पाइप के मुंह को आधा बंद करोगे तो धार काफी तेजी से निकलती है, और पाइप के मुंह को खोल दो तो धार कम हो जाती है। यानी कि जैसे ही ब्लड वेसल फैल जाएंगी तो ब्लड का प्रेशर कम हो जाएगा उसके अंदर। क्लियर होगी बात? Okay. That is use to treat spasm of, spasm मतलब कई बार क्या होता है, जो पेरिफेरल बाहर की ब्लड वेसल्स होती है उनमें कई बार ऐंठन आने लगती है, सुकड़न आने लगती है सर्दी की वजह से या कुछ और कारण की वजह से, तो ये उनको क्या कर देगा, फैला देगा, जो सुकड़न है उसकी खत्म करेगा। Okay, vasodilator. It has also been used successfully as an antidote. देखो एंटीडोट का मतलब कोई दवा रिएक्ट कर चुकी है, कौन सी दवा रिएक्ट करी आओ देखें। To reverse the severe peripheral vasoconstriction. Vasoconstriction देखो वैसोडायलेटर, डायलेटर, डायलेटर, डायलेटर मतलब फैलाना, और कॉन्स्ट्रिक्ट, कॉन्स्ट्रिक्ट ये लिखा हुआ ना, कॉन्स्ट्रिक्ट, कॉन्स्ट्रिक्ट मतलब सिकोड़ना, और वैसो मतलब ब्लड वेसल, ये वैसो का मतलब ब्लड वेसल, लिखते चलो साथ के साथ, ठीक है ना। वैसो मतलब ब्लड वेसल, कॉन्स्ट्रिक्शन मतलब पिचकाना। अब देखो हो क्या रहा है, हमने कोई दवा खाई अचानक से, ठीक है, मान लो हमने sympathetic nervous system, BP low था या कुछ प्रॉब्लम थी, हमने खाई, उसने कर क्या दिया, उसने सीवियर बहुत ज्यादा ही सिकोड़ दिया जिससे कि बीपी बहुत हाई हो गया, रिएक्ट कर गई एक तरह से दवा, दवा क्या कर गई, रिएक्ट कर गई, अपने असर से कुछ ज्यादा असर दिखा गई वो। अब बीपी इतना हाई हो गया है, दिमागी नसें वगैरह फट सकती हैं। उस समय हम लोग एज अ एंटीडोट, है ना, उसका तोड़, यानी कि दवा रिएक्ट कर गई तो रिएक्शन को खत्म करने के लिए एज अ एंटीडोट भी हम इस tolazoline को यूज कर सकते हैं, ठीक है। एंटीडोट पता चल गया, ये सारे टर्म जो बता रहा हूं लिखते चलो, बार बार रिपीट नहीं करूंगा, फिर आगे चलते चले जाएंगे। Which can occur as a result of overdose of agonist drug. देखो मैंने क्या कहा था, वैसो कंस्ट्रिक्शन होगा क्यों, ओवरडोज हो गई है, कौन सी, एगोनिस्ट। एगोनिस्ट मतलब जो हमने पहले पढ़ी थी सिंपैथोमिमेटिक एजेंट, कोई हमने दवा खाई है उसकी ओवरडोज हो गई है, ठीक है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा बीपी बढ़ रहा है, तो हम एंटीडोट की तरह भी इसका इस्तेमाल करते हैं। क्लियर, आगे आते हैं। It is also used in treatment of persistent, persistent का मतलब लगातार, pulmonary hyper, hyper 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 मतलब पता है ना, एक होता है हाइपो और एक होता है हाइपर। तो देखो बच्चा, हाइपर हम कहते हैं ना, हाइपर क्यों हो रहा है, हाइपर, हाइपर मतलब बढ़ना, हाइपर टेंशन, टेंशन मतलब तनाव यानी कि बीपी, सीधी बात है। हाइपर टेंशन का मतलब क्या होता है, बीपी होता है। हाइपर टेंशन का मतलब बीपी लिख लो, ऑफ द न्यूबॉर्न। अब देखो कभी सोचा जस्ट नवजात बच्चा जो पैदा हुआ है उसको हाइपरटेंशन है, ये कुछ जेनेटिक मतलब ऐसी प्रॉब्लम होती है, ठीक है, और लगातार वो हाई बीपी बना हुआ है, उस केस में भी हम लोग इसका इस्तेमाल कर लेते हैं। अब ये कौन सी बीमारियां होती हैं वहां हम नहीं जाएंगे अभी, बच्चों में ऐसा अक्सर पाया जाता है। ओके, इसके ऊपर स्टार नहीं है, यानी कि इसका केमिकल नेम और स्ट्रक्चर अपने को नहीं पढ़ना, बट हम इसलिए पढ़ेंगे ताकि जो हम बाकी के जो हमारे कोर्स में है उनको समझने में हमको और आसानी हो। जैसे मैं हमेशा कराता आ रहा हूँ तो मेरा काम कराना और मैं इसको करा देता हूँ। ओके, देखते हैं, मैंने हमेशा बताया क्या है, नाम पकड़ लो, इमिडाजोल, तो ये रहा इमिडाजोल भैया, ठीक है, वन एच, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर एंड ये फाइव, ठीक है। फोर फाइव पे डाईहाइड्रो, मैंने बताया था ना लास्ट टाइम पे, यहाँ पे डबल बॉन्ड होता है वो हट जाता है, सेचुरेट हो गया ये, तो फोर और फाइव पे एच आ गया, और टू के बाद ये क्या लगा, बेंजाइल। देखो बच्चों बेंजाइल क्या है, ये ग्रुप बेंजाइल है। मैंने पहले बताया था जहां जॉइंट होता है, ये जॉइंट दिख रहा है ना, इसका मतलब यहां पे कार्बन है, यहां पर क्या है, कार्बन है। तो देखो कलर चेंज कर लें, ये है बेंजीन, और बेंजीन के साथ ये होता है टॉलवीन, ठीक है ना, और सी एच टू। अभी यहां पर एक जगह बची हुई है, यानी कि जो इतना स्ट्रक्चर है ये कहलाता है अपना बेंजाइल। ये क्या कहलाता है, बेंजाइल कहलाता है। तो इसीलिए टू पर क्या लगा हुआ है, यहां टू पर क्या लगा हुआ है, ये बेंजाइल ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। तो नेमिंग बच्चों इसलिए स्ट्रक्चर बहुत से कॉमन है, जो आगे भी आते हैं पीछे भी हैं, तो अपने को हेल्प हो जाती है थोड़ी सी, कोई दिक्कत नहीं है। जिसको नहीं करना छोड़ सकता है, आगे बढ़ जाए। आगे देखते हैं हम लोग, ठीक है। स्ट्रक्चर हो गया अपने को। यूजेस तो सिंपल है, it is use to treat spasm, ये हमने डिस्कस कर लिया, spasm of peripheral blood vessel, जो हमारी किनारे यहाँ हाथ पैरों की नसें होती हैं उनमें अगर ऐंठन आ जाए तो उसको हम लोग ट्रीट करते हैं। इसी स्पास्म के लिए एक वर्ड इस्तेमाल होता है एक्रोसाइनोसिस। क्या टर्म इस्तेमाल होता है, acrocyanosis. Pulmonary hypertension in neonate, ये भी हमने नियोनेट मतलब नवजात बच्चा, नियोनेट मतलब नवजात बच्चा, लिखते चलो साथ साथ में, नियोनेट मतलब नवजात बच्चा, ठीक है ना। पल्मोनरी हाइपरटेंशन यानी कि जो पल्मोनरी, पल्मोनरी मतलब लंग्स, पल्मोनरी मतलब लंग्स, फेफड़े, फेफड़ों को जो ब्लड वेसल सप्लाई करती है, खून सप्लाई होती है, अगर उनका टेंशन बहुत ज़्यादा हो तो पल्मोनरी हाइपरटेंशन होता है जनरली किसमें, बच्चों के लिए, बच्चों में होता है तो बच्चों में इसको ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। एक डिजीज बार बार आएगी यहाँ पर, रेनाउड्स डिजीज, क्या नाम है इसका, रेनाउड्स डिजीज। क्लियर है? तो आओ देखें क्या है ये Raynaud's disease. Raynaud disease is a rare disorder, बहुत ही कम पाया जाता है, of the blood vessel. Blood vessel हमारी जो नसों का, खून की जो नसें हैं उसकी यह डिसऑर्डर है। Usually in the finger and toes, कहाँ पाया जाता है ये, उंगलियों में और अंगूठे में, ठीक है, उंगलियों में और अंगूठे में। ओके, क्या कह रहा है, it cause the blood vessel to narrow, ये कॉज करता है ब्लड वेसल्स को, नसों को नैरो, नैरो मतलब पतला कर देता है, क्या कर देता है, पतला। When you are cold और फीलिंग स्ट्रेस, अगर ठंडे ही हो, ठीक है, सर्दियों में कुछ लोगों को दिक्कत होती है, बीपी हाई हो जाता है, अगर सर्दी हो या बहुत ज़्यादा टेंशन में हो, या बहुत ज़्यादा आप टेंशन में हो, तो ये क्या करेगा, ब्लड वेसल्स को पत-, ब्लड वेसल को सिकोड़ देता है। अब सिकोड़ देगा तो क्या होगा, बीपी हाई हो जाएगा, ठीक है। When this happen blood can't get to the surface of the skin. अच्छा, ऐसा भी इतना सिकोड़ देता है कि उंगली की नसें सिकुड़ गई हैं और आखिरी छोर तक खून नहीं जा पा रहा है। Blood can't get to the surface, आखिरी सरफेस तक नहीं जा पा रहा of the skin. And the affected area, जो एरिया प्रभावित होता है, टर्न व्हाइट एंड ब्लू। अब जहां खून नहीं पहुंचेगा वो हिस्सा सफेद हो ही जाएगा ना। कभी देखा डेड बॉडी वगैरह वो सफेद पड़ जाती है, क्यों, खून नहीं होता है। तो यह है रेनॉड डिजीज, कुछ नहीं है, सर्दियों में या स्ट्रेस की वजह से, सर्दियों में या स्ट्रेस की वजह से जो नसें होती है इतनी सिकुड़ जाती हैं कि सरफेस के ऊपर तक ब्लड नहीं पहुंच पाता है, और वो एरिया कैसा हो जाएगा, व्हाइट या ब्लू हो जाएगा। क्लियर हो गया? तो ये <clears throat> कॉमन कॉमन कुछ डिजीज है, इनको याद कर लेना, ये सभी में काम आएंगी ये, ठीक है ना। आगे बात करें हम लोग स्टोरेज की, तो स्टोरेज भी लगभग इनके सबके सेम है, थोड़ा बहुत ना के बराबर अंतर है। It should be stored at room temperature, room temperature में 25 डिग्री होता है, 15 से 30 डिग्री है। प्रोटेक्ट फ्रॉम लाइट, ठीक है ना, कुछ खास नहीं है। जनरली इंजेक्शन के रूप में दिया जाता है। ब्रांड नेम की बात करें तो प्रिस्कोलिन हाइड्रोक्लोराइड काफी फेमस ब्रांड नेम है इसका, सर्च कर सकते हो नेट पे मिल जाएगा, अदरवाइज इसे याद करें प्रिस्कोलिन हाइड्रोक्लोराइड। क्लियर है, बात समझ में आई हम लोग किस बारे में बात कर रहे हैं, पिछला लेक्चर किस बारे में था और ये लेक्चर किस बारे में है। ओके, सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक को दिमाग में अच्छे से बैठा लेना, वरना ये लेक्चर उड़ जाएंगे सारे ऊपर से, फिर बता रहा हूं मैं ये। चलो आगे देखते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारे पास क्या है, फेंट, आ, फेंट, आ, phentolamine या <clears throat> phentolamine इसका नाम है, phentolamine. ओके देखते हैं, it is a synthetic imidazole. कैसा है ये, सिंथेटिक है, बनाया हमने, नेचुरल नहीं है, ठीक है। Phentolamine sold under the brand name Regitine. अच्छा, जो फेमस इसका ब्रांड नेम है उसका नाम क्या है, रेजिटीन नाम है। It is a non selective, फिर से कैसा है ये, नॉन सिलेक्टिव। अच्छा, नॉन सिलेक्टिव में फायदा है ना हमें, दोनों को ब्लॉक करेगा, अल्फा को भी, बीटा को, सॉरी अल्फा वन को भी और अल्फा टू को भी, है ना।
तो it is a non selective adrenergic blocker. It is used at treatment of hypertension. देखो हम लोगों ने हाइपरटेंशन मतलब हाई बीपी, हाइपरटेंशन मतलब हाई बीपी पहले ही बता चुका हूं, फिर बता दिया। लास्ट सिंपैथोमिमेटिक में हमने क्या पढ़ा था, हम लोग क्या जो सारी दवाइयां क्या करती हैं, बीपी को बढ़ाती हैं, और ये दवाइयां बीपी बढ़ा हुआ तो ये दवाइयां क्या है, एंटागोनिस्ट है, तो सबको क्या करेंगी, कम करेंगे। यानी कि सबके यूज में एक कॉमन वर्ड लिख सकते हो, use to lower the BP या use in treatment of hypertension, ये कॉमन वर्ड सब में यूज, सबके यूज में लिख सकते हो। ओके, इसमें भी स्टार नहीं है, केमिकल नेम स्ट्रक्चर अपने उसमें नहीं है, लेकिन आओ समझते हैं, बड़ा मजा आता है केमिकल स्ट्रक्चर में। अगर समझ में आने लगा होगा तो स्ट्रक्चर वगैरह ना बड़ा मजा आता है तुम लोगों को, तुम लोगों को मतलब हम लोगों को, आओ जिसको समझ में आ रहा होगा उसको मजा आ रहा होगा। देखो फिनॉल, फिनॉल पकड़ लो, ये रहा फिनॉल, ठीक है ना, ये फिनॉल है वन टू और थ्री, क्लियर है, ये फिनॉल हो गया। फिनॉल के थर्ड पे एन लगा हुआ है, एन पे, ठीक है ना, अब आगे बात करते हैं, एन लगा हुआ है, एन पे four five dihydro one H imidazole, ठीक है। अब देखो ये क्या लगा हुआ है, इसको देखते हैं, एन, एन पे क्या लगा हुआ है, ठीक है ना, एन पे क्या लगा हुआ है, फोर फाइव, ये one two three four and five, four five dihydro one H imidazole, और ये टू से जुड़ा हुआ है तो टू आइल, और ये जॉइंट यहां पे सी मिथाइल। क्लियर हो गया। आगे आते हैं, फिर एन पे आगे क्या है, वन टू थ्री फोर, ये सीधा सीधा डंडा मतलब यहां पर क्या होगा, सी एच थ्री, तो फोर मिथाइल एनिलीनो, ये जो टर्म बना पूरा, ये, आ, ये एन के साथ जो पूरा टर्म बन गया है, इसको बनाता हूं मैं ये, ठीक है ना, ये पूरे टर्म के लिए टर्म इस्तेमाल हुआ एनिलीनो, ठीक है ना, ये मिथाइल हो गया, देन ये फिनॉल, ठीक है, <laughs> बात समझ में आ रही है, ओके, ठीक है ना। स्ट्रक्चर पकड़ने लगोगे तो बड़ा मजा आता है, कुछ टफ नहीं है, मेन चीज यहाँ पे यही थोड़ा समझने वाली होती है। आगे बात करें अगर हम लोग किसके यूज की, it is use parentally, parentally मतलब आईवी इंजेक्शन के थ्रू दिया जाएगा। किसके थ्रू दिया जाएगा, इंजेक्शन के थ्रू, ठीक है ना। टू रिवर्स वैसोकंस्ट्रिक्शन, वैसोकंस्ट्रिक्शन बात समझ में आ गई होगी, मैं बार बार नहीं बताऊंगा। वैसोकंस्ट्रिक्शन मतलब ब्लड वेसल का सिकुड़ना, ब्लड वेसल सिकुड़ जाएंगे तो बीपी हाई हो जाएगा, ठीक है ना, उसको रिवर्स करना है। टू कंट्रोल हाइपरटेंशन, ठीक है। इरेक्टाइल डिसफंक्शन, कुछ लोगों को इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है, ठीक है ना, इसमें क्या होता है, प्रॉपर ब्लड की सप्लाई नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से इरेक्शन में प्रॉब्लम आती है, तो ये इरेक्टाइल डिसफंक्शन है। एंड रेनॉड डिजीज, इसको डिस्कस कर चुका हूं, दोबारा डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं स्टोरेज एंड स्टेबिलिटी की बात करें, should be stored at room temperature, बीस से पच्चीस है। The reconstituted solution should be used upon, होता क्या है, इंजेक्शन की बोतल होती है, अच्छा हाँ इंजेक्शन की बोतल होगी, साथ में पानी की बोतल निकलती है, पता है ना, साथ में क्या निकलती है, पानी की बोतल, पानी इसमें मिला करके इंजेक्शन बना लिया जाता है, पता होगा सबको, ठीक है। तो रिकॉन्स्टिट्यूटेड, जो हमने इसको रिकॉन्स्टिट्यूट किया, बना लिया है, इसको यूज कर लेना है, यूज्ड अपॉन, ठीक है, preparation and should not be stored, इसको बना करके हमें रखना नहीं है, रखोगे तो बेकार हो जाएगा। ये है इस लाइन का मतलब। द रिकॉन्स्टिट्यूटेड यानी जो हमने यहाँ पे पाउडर, इसके अंदर क्या था, पाउडर था, इस पानी को इसमें मिलाया, इसको रिकॉन्स्टिट्यूट किया, शुड बी यूज्ड अपॉन, ठीक है, जो प्रिपरेशन है वो यूज अपॉन हो जानी चाहिए, इस्तेमाल हो जानी चाहिए, शुड नॉट बी स्टोर, इसको रखना नहीं है कि हम शाम को लगा लेंगे, कल लगा लेंगे। ओके, फॉर्मुलेशन की बात करें, अभी मैंने बात की पाउडर, तो ये पाउडर की फॉर्म में है, डायरेक्ट इंजेक्शन की फॉर्म में भी आता है। बात करें ब्रांड्स की, तो रे-, रेजिटीन, फेंटानॉर और फेंटोसोल नाम से कॉमन ब्रांड नेम है। ब्रांड नेम बहुत सारे हैं, नेट पे सर्च करोगे तो कई सारे मिल जाएंगे। क्लियर है, चलें आगे। ब्रांड नेम हो गया हमारे पास। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास फिनॉक्सी बेंजामाइन। हाँ, फिनॉक्सी बेंजामाइन, देखें क्या बोल रहा है, phenoxybenzamine marketed under the trade name, इसका जो बहुत फेमस ट्रेड नेम है डाइबेंजाइलिन, ठीक है ना, मार्केट में डाइबेंजाइलिन के नाम से काफी फेमस है ये। It is also a non selective alpha blocker, non selective alpha blocker है। यूज ट्रीटमेंट ऑफ हाइपरटेंशन, मैंने बताया यहाँ सारी ड्रग्स हाइपरटेंशन के लिए ही है generally. It has slower onset, इसकी जो शुरुआत है मतलब अपना असर ये धीरे धीरे दिखाता है, ऑनसेट शुरुआत, and a longer lasting effect compared with other alpha blocker, इसका असर लंबे समय तक रहेगा। अगर दूसरे पांच या छह घंटे तक दिखाते हैं तो ये सात या आठ घंटे तक दिखाएगा, ठीक है ना, दूसरे अल्फा ब्लॉकर के कंपैरिजन में। क्लियर है बातें, बात समझ में आ रही है? Okay, now chemical name and structure, again star नहीं है तो अपने कोर्स में नहीं है, जिनको नहीं समझना स्किप कर सकते हैं आगे, और जो समझना चाहते हैं या गौर से देखें कैसे क्या हो रहा है। देखो मेरे पास यहां पर मेन क्या आ गया, propane two amine, propane two amine. अब प्रोपेन चाहिए मेरे को, तो मेरे पास देखो ये है सी, एक सी, दूसरा सी और तीसरा सी, तो ये तो रहा नंबर टू, ठीक है ना। टू पर क्या लगा हुआ है, अमीन, अमीन यानी कि एन एच, ये अमीन हो गया मेरे पास। इस वाले एन के लिए क्या इस्तेमाल हुआ है, टर्म अमीन इस्तेमाल हो गया। अब देखो इसी एन पर क्या लगा हुआ है, बेंजाइल। देखो ये वाला वही ग्रुप आ गया जो अभी अभी डिस्कस किया था मैंने, बेंजाइल। एन पर क्या लगा हुआ है, बेंजाइल लगा हुआ है। और इसी एन पर देखो एक कार्बन ये है, एक कार्बन ये है, एक और दो, क्या हो गया, क्लोरोइथाइल। तो ये हो गया टू क्लोरोइथाइल, ठीक है ना, वन और टू, टू पे क्या लगा, क्लोरो लगा है, टू क्लोरोइथाइल वन। ये देखो दिस इज फिनॉक्सी, है ना, ये पता है ना, जैसे सी एच थ्री ओ, ये क्या होता है, मिथॉक्सी, याद आया, सी एच थ्री ओ, ये क्या होता है, मिथॉक्सी। तो ये क्या हो गया, phenoxy, phenoxy propane two amine, एक दो तीन, ये प्रोपेन है और ये टू पे क्या लग गया, अमीन लग गया, प्रोपेन टू अमाइन हो गया। क्लियर है बातें, आगे आते हैं।
ओके, आगे देखते हैं हम लोग यूज की बात करें, टू ट्रीट हाई बीपी, ठीक है, स्वेटिंग, पसीना आता है रिलेटेड टू फियोक्रोमोसाइटोमा। क्या है ये pheochromocytoma? It is a rare tumour of adrenal gland. जो किडनी के ऊपर एड्रिनल ग्लैंड पाई जाती है उसका ट्यूमर होता है, उसमें क्या होता है, बेवजह स्वेटिंग आती है, ठीक है ना। It result in the release of too much epinephrine, बहुत ज्यादा एपिनेफ्रिन निकलेगा, and norepinephrine hormone that control heart rate, metabolism and blood pressure. अब एपिनेफ्रिन नॉर एपिनेफ्रिन बहुत ज्यादा निकलेगा तो बीपी बढ़ेगा, बीपी बढ़ेगा तो बॉडी उसको कंट्रोल करने के लिए पसीना निकालती है अपनी बॉडी से कई बार बहुत ज्यादा, तो क्या होता है पसीना, तो ये है स्वेटिंग, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। तो यहां से जो पसीना आ रहा है, यानी कि ओवरऑल बात यह है बीपी बढ़ रहा था उसको कंट्रोल करना है, ठीक है ना, उसके लिए काम में आ रहा है। ये कहने का लिखने का तरीका थोड़ा सा अलग है। स्टोरेज स्टेबिलिटी वही है, should be stored in air tight container and at room temperature, ठीक है। मार्केट में ये फॉर्मुलेशन जो है कैप्सूल के रूप में अवेलेबल है। ब्रांड की बात करें तो डाइबेंजाइलिन जैसे ऊपर डिस्कस किया ही था, फिनॉक्सिन और बायोफिनॉक्स के नाम से मार्केट में ये अवेलेबल है। क्लियर है बातें? चलें आगे। फोर्थ, prazosin. Prazosin की बात करें अगर हम लोग तो prazosin is an alpha one blocker medicine, ठीक है ना, अल्फा वन को ब्लॉक करेगी। Use to treat high BP, symptoms of enlarge prostate. Prostate gland पता है ना, प्रोस्टेट ग्लैंड टेस्टिस के पास होती है, टेस्टिस के पास नहीं मतलब जो टेस्टिस से लेकर पेनिस का रास्ता होता है, यूरेथ्रा से ऊपर थोड़ा सा प्रोस्टेट ग्लैंड होती है। एंड नाइटमेयर्स, डरावने सपने, related to post traumatic stress disorder. कई बार क्या होता है, ट्रॉमा, कोई चोट लग गई बहुत ज़्यादा या एक्सीडेंट हो गया है और डरावने सपने आते हैं। नाइटमेयर्स हिंदी है डरावने सपने, रात के डरावने सपनों को नाइटमेयर्स कहा जाता है, लिख लो इसकी हिंदी, ठीक है ना। तो इन सब चीज़ों को ट्रीट करने में इसका इस्तेमाल है। रेनॉड सिंड्रोम को भी ट्रीट करता है, टेकन बाय माउथ, टैबलेट है तो माउथ के द्वारा लिया जाएगा, ठीक है। अब देखो जरा ये कितना लंबा चौड़ा इसका नाम है, आओ देखिए इसको करते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे इसको शुरुआत करते हैं। मीथेनॉन, क्या है ये? मीथेनॉन। मीथेनॉन की अगर हम बात करें तो ये है मेरे पास सी और ये है ओ, तो ये आ गया मेरे पास मीथेनॉन। अब यहां से हम लोग बात को पकड़ के लेके चलते हैं। यहां पे आ जाएं, ये वन टू थ्री और ये फोर, ठीक है ना। फोर के, इस फोर के फोर पर, ठीक है ना, one two, sorry one two three and four, ये फोर इस फोर के, अब यहां से मैं इसको थोड़ा सा कट मार दूं ताकि समझने में आसानी हो जाए। ये एक ये आ गया, इसके भी फोर्थ पार्ट पे लगा हुआ है ये, ठीक है ना। फोर अमीनो, इस फोर पे वन टू फोर, फोर पे क्या लगा हुआ अमीनो, सिक्स सेवन डाईमिथॉक्सी फोर फाइव सिक्स सेवन, यहाँ पे क्या होगा, सी एच थ्री और सी एच थ्री। ये क्या ग्रुप है, मिथॉक्सी, अभी अभी देखा था हमने, ये क्या ग्रुप है, मिथॉक्सी। सिक्स सेवन पर डाईमिथॉक्सी क्यूनाजोलिन, ये पूरा पार्ट क्या हो गया मेरे पास, क्यूनाजोलिन। और टू आइल, टू से जुड़ा हुआ है तो टू और आइल हो गया। ये क्या हो गया, पिप्राजीन, वन से जुड़ा है तो वन आइल हो गया। ये क्या है, फ्यूरान, और वन और टू, टू से जुड़ा हुआ है तो ये क्या हो गया, टू आइल हो गया। ये furan two yl, this is your furan group, ठीक है ना। तो कोशिश ये करो छोटे छोटे जो स्ट्रक्चर है उनको याद कर डालो, ठीक है ना। जैसे जैसे आते जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं तुम्हारी आईयूपीएसी लगभग पूरी ऐसी कवर हो जाएगी, और उसका मैं बाद में एक लेक्चर ले भी लूंगा। आईयूपीएसी बहुत टफ नहीं है, सिंपल सी होती है। तो यहाँ पे मेन क्या रहता है मुद्दा, खैर ये तो तुम्हारे कोर्स में भी नहीं है, अगर नाम याद हो तो नाम से इजीली क्या बना सकते हो, स्ट्रक्चर बना सकते हो। आओ आगे देखें हम लोग यूज की बात करें। Prazosin is used with और without other medication to treat high blood pressure, lowering high blood pressure help, ठीक है। prazosin है ये, हम लोग इसको अकेले भी इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी दूसरी मेडिसिन के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो बीपी लो करने में हेल्प करती हैं। Lowering high BP, high BP को लो कर दोगे, क्या हेल्प करती है, प्रिवेंट स्ट्रोक्स, दिल का दौरा है ना, strokes, heart attack and kidney problem. तो किडनी अगर हाई बीपी हो तो किडनी भी डैमेज हो जाती है, ठीक है ना। तो अल्टीमेटली कहीं ना कहीं बीपी का नॉर्मल लेना बहुत जरूरी है। हाई बीपी हार्ट और किडनी दोनों पर क्या डालती है, असर डालती है, दिमाग में भी असर डालती है। क्लियर है। Benign prostate hyperplasia, benign prostate hyperplasia कई बार तुम लोगों ने सुना होगा, तुम लोगों के घर में जो बड़े बुजुर्ग हैं, दादा वगैरह हैं, सत्तर साठ सत्तर साल के हैं, उनको क्या है बार बार पेशाब आती होगी, है ना, पेशाब में रुक रुक के आती होगी, ये दिक्कत कॉमन है। होता क्या है, प्रोस्टेट है ना, प्रोस्टेटिक लिखा हुआ है, मैं अभी डिस्कस कर रहा था उसी को। प्रोस्टेट ग्लैंड जो होती है वो बढ़ जाती है, प्रोस्टेट ग्लैंड जो होती है वो बढ़ जाती है, हाइपरप्लेजिया वो बढ़ गई है, ठीक है ना। तो उसको कंट्रोल करने के लिए भी हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। एंड रिनॉड डिजीज वो भी है। तो प्रोस्टेट ग्लैंड जो बढ़ जाती है that is called prostatic hyperplasia. Clear है, ओके। स्टोरेज स्टेबिलिटी सेम ही है, कुछ बहुत ज्यादा नहीं है। Should be stored in air tight and light resistant, जहां लाइट ना जाए। Should be stored at room temperature. यहाँ कुछ था नहीं, फॉर्मुलेशन कैप्सूल है। और ब्रांड नेम की बात करें तो मिनी प्रेस, प्राजीन और प्राजो के नाम से मार्केट में ये अवेलेबल है। क्लियर है बातें, क्लियर हो गया? आओ आगे देखें। ओके, अल्फा खत्म हो गए। अल्फा में हमारे पास चार ड्रग्स हैं जिसको हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया, और कि कोई भी ड्रग्स का केमिकल नेम और स्ट्रक्चर अपने कोर्स में नहीं है। beta adrenergic blocker में प्रोप्रानोलोल और इसके बाद आता है atenolol, दोनों इंपॉर्टेंट ड्रग्स हैं, अच्छे से याद करना है। इनके ऊपर स्टार भी है तो इनका केमिकल स्ट्रक्चर भी हम लोगों को अच्छे से देखना है। आओ देखते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। beta adrenergic blocker पहला है हमारे पास प्रोपना प्रोप्रानोलोल, ठीक है ना, propranolol should sorry sold under the brand name Inderal. Inderal market में बड़ा कॉमन ब्रांड है, एक जाओगे कि इंड्राल दे दो, इंड्राल हर मार्केट हर दुकान में मिल जाती है, ठीक है ना। It is medication of the beta blocker class, ठीक है, बीटा ब्लॉकर क्लास की है ये, ठीक है ना। It is use to treat high BP, high BP को ट्रीट मैंने कहा सबका सेम ही है। Number of types of irregular heart rate, ठीक है ना, हार्ट रेट अगर अलग अलग टाइप से हो रही है, number of types of irregular heart rate, ठीक है ना। थायरोटॉक्सिकोसिस, अगर थायरो थायरोक्सिन हमारी ब्लड में बहुत ज्यादा बढ़ गया है। कैपिलरी हेमेंजियोमास, परफॉर्मेंस एंजाइटी, ठीक है ना, कैपिलरी की प्रॉब्लम हो जाए, ब्लड उसमें सिकुड़ जाती है, ठीक है। परफॉर्मेंस एंजाइटी, आपको कहीं जा रहे हो और आपको आज स्टेज परफॉर्म करना है या क्लास में आगे आगे खड़ा होना है और डर रहे हैं, हाथ पैर कप रहे हैं ना, पता है, खैर क्लास की बात तो अलग बात है, तुम्हें कहीं जॉब अप कर रहे हो, तुम्हें आज जाके अपना डेमो देना है कहीं पे और तुम्हें टेंशन हो गई यार जाऊंगा कैसे करूंगा, that is called performance anxiety, ठीक है। एंड इसेंशियल ट्रीमर्स, ट्रीमर्स मतलब ट्रीमर्स मतलब झटके टाइप के लगना, ठीक है। As well as prevent migraine headache, है ना, माइग्रेन जो होता है उसके हेडेक को दूर करता है। And prevent further heart problem in those with angina, angina मतलब जिनके हार्ट हार्ट में स्टेंट वगैरह पड़ चुका होता, हार्ट में पेन वगैरह रहता था, उनको हम लोग कहते हैं एंजाइना। और प्रीवियस हार्ट अटैक, यानी कि अगर पहले किसी को हार्ट प्रॉब्लम रह चुकी है तो वो हार्ट प्रॉब्लम दोबारा ना हो, उस केस में भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं। तो बहुत ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट तुमको यहाँ पर आसान से जो आ, इसके यूज अगर देख सकते हो, अभी हम आगे भी देखेंगे इसके यूज। इरेगुलर हार्ट रेट, ठीक है ना, दूसरा क्या है एंजाइना और प्रीवियस हार्ट अटैक को रोकने के लिए और हाई बीपी को कंट्रोल करने के लिए। तो ये कॉमन से तीन चार जो तुम इजीली याद रख सकते हो उनको तुमको पढ़ना है। It can be taken by mouth और by injection into the vein, ठीक है, माउथ और इंजेक्शन के थ्रू ये लिया जाता है, ठीक है। It appear in the blood after thirty minute, तीस मिनट के बाद ये ब्लड के अंदर आ जाता है, okay. And has a maximum effect between साठ से नब्बे मिनट, साठ से नब्बे मिनट के बाद ये अपना मैक्सिमम असर दिखाना शुरू कर देता है। व्हेन टेकन बाय माउथ, जब माउथ से लें, भाई इंजेक्शन लोगे तो डायरेक्ट ब्लड में आ जाएगा, तुरंत असर दिखाता है। केमिकल नेम और स्ट्रक्चर की बात करें, ठीक है, तो ये अपने कोर्स में है, इसको समझेंगे, स्टार लगा हुआ है इसके ऊपर। तो क्या नाम है, one naphthalene one yloxy three propane two ylamino propane two ol. नाम याद करना अपने आप में बड़ा टेढ़ा काम है, बट करना पड़ेगा, फार्मेसी कर रहे हो तो ठीक है। प्रोपेन टू ऑल, ठीक है ना, प्रोपेन टू ऑल। तो ये आ गया मेरे पास वन टू और थ्री, तो ये हो गया वन टू थ्री यानी प्रोपेन टू ऑल, ये रहा प्रोपेन टू ऑल, क्लियर है, this is propane two ol. आगे देखते हैं क्या है। फिर कह रहा है वन नेप्थलीन, ये मेरे पास नेप्थलीन है, वन आइल, ठीक है, और ये वन से जुड़ा भी हुआ है, ये किससे जुड़ा हुआ है, वन से जुड़ा हुआ है, बट ये ओ भी है ना, जैसे कि मिथॉक्सी था तो नेप्थलीन, नेप्थलीन।
ठीक है ना। तो ये पूरा क्या बना जा करके, इसके किससे जुड़ा हुआ है, ये वन से जुड़ा हुआ है, वन पे कौन लगा हुआ है, नेप्थलीन, और ये खुद नेप्थलीन का भी वन वाला इससे जुड़ा हुआ है, तो वन आइल ऑक्सी, ओ से ऑक्सी हो गया, और थ्री, थ्री पे क्या लगा हुआ है, प्रोपेन, वन टू और थ्री, प्रोपेन टू आइल, ये टू से जुड़ा हुआ है, टू आइल अमीनो, ये two yl amino and then propane two ol. तो तीनों ही क्लियर हो गए, अच्छे से समझ में आ गया होगा। तीनों स्ट्रक्चर बारी बारी से इस तरह से याद करोगे, अलग अलग तोड़ तोड़ के, तो अच्छे से क्लियर हो, याद हो जाएगा। ओके, इसके यूज़ की बात करें तो मैंने कहा काफ़ी इंपॉर्टेंट ड्रग्स है ये, बहुत आम है। अगर घर में तुम्हारे किसी को, अ, बीपी वगैरह प्रॉब्लम है तो तुमको ये ड्रग जो पत्ते होंगे तुम्हारे पास मेडिसिन के, उसमें तुम देखोगे स्ट्रिप में तो ये ड्रग का नाम तुम्हें दिख जाएगा। तो क्या क्या, high BP, irregular heart rate, thyrotoxicosis, ठीक है ना, too much thyroid hormone in the body, अभी डिस्कस किया था मैंने, परफॉर्मेंस एंजाइटी है, माइग्रेन हेडेक्स है, और further heart problem in those with angina और प्रीवियस हार्ट अटैक। अगर पहले हार्ट अटैक आ चुका है और एंजाइना की प्रॉब्लम रह चुकी है, यानी कि चेस्ट पेन रह चुका है, उसको भी दोबारा ना हो, हम ये मेडिसिन लगातार देते रहते हैं। बात समझ में आ रही है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। स्टेबिलिटी स्टोरेज सिमिलर है, कुछ खास अंतर नहीं है। Should be stored in air tight and light resistant container, should be stored at room temperature. Okay, tablet और सोल्यूशन के फॉर्म में मार्केट में अवेलेबल है। किस फॉर्म में अवेलेबल है? टैबलेट और सोल्यूशन के फॉर्म में। ब्रांड नेम इंड्राल, सिप्लार, डाइड्राल, है ना, ड्राल करके है इसके नेम, इजीली तुम लोग याद कर सकते हो। क्लियर है? चले आगे, बोरियत तो नहीं हो रही है? आ जाओ। ओके, atenolol, atenolol की बात करें अगर हम लोग तो atenolol is a cardio selective beta blocker. Cardio selective ना, खास हार्ट के लिए है ये। Atenolol is beta blocker medication primarily used to treat high BP, high BP वही मैंने बताया, and heart associated chest pain. जो चेस्ट पेन हार्ट से रिलेटेड होगा, चेस्ट पेन गैस से भी हो जाता है, चेस्ट पेन किसी और वजह से भी हो सकता है ना, लेकिन जो हार्ट से रिलेटेड चेस्ट पेन है उसके लिए खास है ये। Other use include prevention of migraine, migraine में भी इस्तेमाल होता है, ठीक है ना, और कुछ इरेगुलर हार्ट बीट है, इसको हम एरिथमिया पढ़ेंगे, चैप्टर नंबर सेवन में एरिथमिया आएगा तब पढ़ेंगे इसको। टेकन बाय माउथ और बाय इंजेक्शन, स्टार लगा हुआ है तो इसका स्ट्रक्चर भी हमको देखना पड़ेगा। तो आओ इसका स्ट्रक्चर देखते हैं हम लोग। तो क्या है इसका स्ट्रक्चर में, तो केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर की बात करें तो हमारे पास क्या है, एसिटामाइड, ठीक है ना। क्या होता है एसिटामाइड, अगर मैं ऐसे नॉर्मल लिख दूं मैं C H three C O N H two, यानी कि इसको खोल दूं अगर मैं C H three C double bond O और N H two, ये है acetamide, C O N H two group. क्या होता है ये? एसिटामाइड। कहां दिखाई दे रहा है ये? ये रहा C C C O N H two, this is the acetamide. Clear है? आओ देखें, अब एसिटामाइड का ये हो गया वन, ये हो गया टू, टू पर क्या लगा हुआ है? बेंजीन लगा हुआ है। अब ये इसका भी ये क्या है, नाम कलर चेंज करते हैं, वन टू थ्री एंड फोर। इसके भी फोर पर, फोर पर देखो क्या लगा हुआ है, टू हाइड्रोक्सी है ना। आ, इसको ले लेते हैं हम लोग, कलर चेंज करते हैं, टू हाइड्रोक्सी और थ्री पे फिर कुछ और लगा हुआ है, तो ये पार्ट हमने इतना चेंज किया। ओहो, सेम कलर आ गया। ओके, ये देखो ये क्या है, दिस इज योर ओके, हम्म, ये आ गया तुम्हारा टू हाइड्रोक्सी है ना, वन टू थ्री, और थ्री पे क्या लगा हुआ है, प्रोपेन टू आइल, जो हमने पहले अभी डिस्कस किया था, जो अपने उसमें नहीं था, ठीक है ना। थ्री पे क्या लगा हुआ है, वन टू, इसको दूसरा कलर दे दूं, ओके, वन टू और थ्री, ये देखो, ठीक है ना। थ्री पे क्या लगा हुआ है, प्रोपेन टू आइल वन टू, और ये थ्री है टू आइल अमीनो, ये अमीन हो गया, प्रोपॉक्सी, ठीक है ना, एक दो और तीन, तो ये क्या हो गया, प्रोपॉक्सी। अब प्रोपॉक्सी ये इसकी वजह से आ गया, ये ये ओ की वजह से क्या आया, ये प्रोपॉक्सी, ठीक है ना। ये नाम के अंदर नाम आ रहा, थोड़ा ध्यान रखना इसका। दिस इज प्रोपॉक्सी। टू पर हाइड्रोक्सी हो गया, वन टू थ्री, ठीक है ना, प्रोपॉक्सी हो गया ये। और ये वाला ये कंपाउंड क्या हो गया, अब थोड़ा सा हौच पौच है, समझते रहना। दिस ये हो गया मेरे पास फिनाइल, ये क्या हो गया, दिस इज प्रोपॉक्सी, ठीक है ना, ये फिनाइल हो गया। एस्टामाइड ये रहा सबसे आगे, then propane two yl amino, ये रहा propane two yl amino, two hydroxy, ये हाइड्रोक्सी ग्रुप लगा हुआ है। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है बट करना पड़ेगा। क्लियर है? इसी तरीके से थोड़ा सा ब्रेक कर करके इसको करोगे तो इजीली समझ में आ जाएगा। क्लियर है? चलें आगे। ओके, आगे देखते हैं। यूज की बात करें, it is use to treat angina pectoris, chest pain और हाइपरटेंशन, हाई बीपी। आगे आते हैं। ओके, स्टोरेज कंडीशन सेम है, स्टोरेज कंडीशन सेम है हमारे पास। Should be stored in air tight and light resistant container, should be stored at room temperature. Tablet injection की फॉर्म में अवेलेबल है। ब्रांड नेम की बात करें तो टीनोरमिन, कार्डे, कार्डाटेन और एटिनो केयर, ठीक है, कॉमन से नाम है, थोड़े से याद करोगे तो इजीली याद हो जाएंगे। ओके, ओके, देन carvidilol, ठीक है, थर्ड ड्रग और last drug carvedilol, sold under the brand name Coreg या Coreg. Carvedilol is member of class carbazole. किसका मेंबर है ये? कार्बाजोल। अभी देखते हैं अभी हम लोग कार्बाजोल को भी। Then it is use to treat high BP. किसको ट्रीट करता है ये? हाई बीपी को ट्रीट करता है। कंजेस्टिव हार्ट फेलियर, ठीक है, heart failure, it is taken by mouth, यानी कि टैबलेट के रूप में लिया जाता है ये। Chemical name and structure star नहीं है इसके ऊपर, तो इसका केमिकल नेम और स्ट्रक्चर का हमें जरूरत नहीं है, बट जैसा कि मैं हमेशा कराता हूं तो आओ देखें प्रोपेन टू ऑल, ठीक है ना, प्रोपेन टू ऑल, तो आओ देख लें जरा प्रोपेन टू ऑल, वन टू और थ्री, ठीक है ना। और अब ये क्या दिख रहा है हमको, वन पे क्या लगा हुआ है, कार्बाजोल फोर आइल, ठीक है ना। तो ये हो गया मेरे पास one two three four five six seven, अच्छा सेवन ये रहा मेरे पास, सेवन एट और ये आ गया नाइन। नाइन पे क्या लगा हुआ है, एच लगा हुआ है, तो ये थोड़ा सा नाम आ गया नाइन एच। कार्बाजोल फोर से चिपका हुआ है इससे, और ये ओ है तो ये पूरा क्या हो गया, आ, ऑक्सी, है ना, जाओ, हाँ ये पूरा क्या हो गया, ऑक्सी। कार्बाजोल फोर से चिपका और ओ लगा आइल ऑक्सी, ठीक है ना। थ्री पे क्या लगा हुआ है, थ्री पर फिर से कर लें इसका वन और टू, टू पे क्या लगा हुआ है, मिथॉक्सी, ओके। आ, इसके टू पे क्या लगा हुआ है, टू मिथॉक्सी, यानी कि one two three four five and six. Two पे क्या लगा हुआ है ये मिथॉक्सी, और ये पूरा ग्रुप क्या है, फिनॉक्सी, ये मिथॉक्सी हो गया। समझ में आ रहा है? फोकस इधर, इधर देख लो, ये, ये क्या हो गया, दिस इज फिनॉक्सी, ठीक है ना। नहीं समझना कोई बात नहीं है, मत समझो, लेकिन समझ लोगे तो बाकी जो और बहुत सारे ढेर सारे नाम आएंगे ना, बहुत आसानी हो जाएगी उनको समझते। चलो क्या दिक्कत है, है ना। टू पे फिर देख लो, थ्री पर, थ्री पर वन टू, फिर उसके टू पर क्या लगा हुआ है, वन टू ये लगा हुआ है, इसके टू पर मिथॉक्सी है, ठीक है ना, ब्रैकेट के अंदर ब्रैकेट से होते चले जाते हैं, और ये खुद अपने आप में फिनॉक्सी है, ये मिथॉक्सी हो गया, दिस इज मिथॉक्सी, एंड ये पूरा क्या हो गया, फिनॉक्सी हो गया। फिर अमीनो आ गया ये, और प्रोपेन टू ऑल। क्लियर है? तो मेरे ख्याल से कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अब बातें समझ में आने लगी होंगी। आओ देखिए आगे यूजेस की बात करें तो यूज कुछ खास नहीं है, high BP, congestive heart failure, irregular heart beat, ठीक है ना। It is also used after heart attack, है ना, हार्ट अटैक हो जाए या पेन वगैरह रहे उसके बाद भी हम लगातार इसको इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि चीज़ें दुरुस्त बनी रहें, ठीक है। स्टोरेज की बात करें तो वही सेम टू सेम स्टोरेज है, कंडीशन है, कोई खास चेंजेस नहीं है। फॉर्मुलेशन में टैबलेट की फॉर्म में इस्तेमाल करते हैं, इस्तेमाल करते हैं मतलब टैबलेट की फॉर्म में मार्केट में अवेलेबल है। ब्रांड नेम की बात करें तो कॉरेक, कैवडोल, कार्लॉक और कारियोल। क्लियर है?
आगे क्या है, नेक्स्ट लेक्चर है कोलिनर्जिक ड्रग्स, ठीक है ना। इसके भी दो पार्ट बनेंगे, इसमें भी कोलिनर्जिक, ये कौन से ड्रग्स हैं जो पैरासिम्पैथेटिक पे एक्ट करते हैं, ठीक है ना। तो उम्मीद कर रहा हूं ये लेक्चर समझ में आया होगा। मैं फिर कह रहा हूं सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक का डिफरेंस दिमाग में रख लो तो ये लेक्चर्स बहुत अच्छे लगेंगे। अगर उसका डिफरेंस दिमाग में नहीं है तो ये लेक्चर बहुत ज्यादा दिक्कत देने वाले हैं। क्लियर है? ठीक है, तो पढ़ते रहो, अब लेक्चर लगातार आते रहेंगे, ठीक है ना। और टाइम से पहले ही मैं कोशिश करके कोर्स तुम्हारा पूरा फिनिश कर दूंगा और उसके बाद फिर देखेंगे कुछ और टॉपिक दूसरे, अ, दूसरे, अ, उसके सिलेबस, उसके दूसरे सब्जेक्ट के, ठीक है ना। तो क्या करना है, रिवाइज करना है और पढ़ते रहना है, ठीक है। All the best.